अबे वहां खड़ी है वो, मार जाके उसको, क्या खड़ा खड़ा देख रहा है रे। ओह, महाराज रूम में गेम खेल रहे हैं। अरे रे शहंशाह जी, अगर गेम हो गई हो तो थोड़ा पढ़ भी लीजिए। अबे वो चुड़ैल तेरे पीछे खड़ी है, खोपड़ी फोड़ उसकी, खोपड़ी। खोपड़ी फोड़ेगा तू, खोपड़ी, रुक रुक। ये मोबाइल में खेलने वाले तो अभी के gamers हैं। हम 90s के बच्चों ने जहां से वीडियो गेम्स की शुरुआत की थी उसकी तो बात ही अलग थी।
ये बात तो तुमने बिल्कुल सही कही है आयुष। हमारे ज़माने में हम क्या क्या वीडियो गेम्स खेलते थे, आजकल के बच्चों को क्या पता।
वही तो हर एक 90s के बच्चे की तरह मेरी गेम प्ले भी इस चीज से शुरू हुई थी, जिसे मैं तो वीडियो गेम ही बोलता था, पर उसका रियल नेम तो शायद ही किसी को पता होगा। इसमें बस वो ब्रिक्स बैठाने वाली और भी छोटी मोटी गेम्स चलती थी, पर भाई खेल के बहुत मजा आता था। इस गेम को मैंने शॉप के साथ साथ ज्यादातर रेलवे स्टेशन पे भी बिकता हुआ देखा है। और ऐसे मैंने अपने लाइफ का पहला वीडियो गेम एक रेलवे स्टेशन से खरीदा।
यात्री कृपया ध्यान दें, गाड़ी क्रमांक 1।
वैसे अगर आपको इस गेम का नाम पता है तो मुझे जरूर comment section में बताना। और फिर मेरे लाइफ में इस रिमोट वाली गेम की एंट्री हुई, जिसमें गेम इस कैसेट से चलता था और कैसेट में होती थी एक छोटी चिप, जिसे लगा के बना दो इनकी रिलेशनशिप। वाह वाह वाह, क्या बात है, वाह। खैर फिर तो इसमें मैंने बहुत गेम्स खेले यार, Mario, Contra, Javelin Throw, Adventure Island,
Legend Cage, Doctor Mario, Tank, Circus, Tennis.
और भी न जाने क्या क्या। 999999 in 1 तो सबके बचपन का सबसे बड़ा झूठ था। उसमें सिर्फ 20 से 30 गेम ही आते थे, बाकी सारे रिपीट होते थे। ये कैसेट वाले हमको पागल बनाते हैं मादर बोर्ड के बच्चे।
हाँ, लेकिन ये 64 in 1 वाला कैसेट कभी कभार असली निकल जाता था। लेकिन सबसे बेस्ट तो सर्कस और डक हंट वाला गेम था, मतलब कतई मजा आ जाता था।
बिल्कुल, डकन तो हमारे लिए नई चीज थी। उसमें इस बत्तख पे गन से निशाना लगाना पड़ता था। उस टाइम हमारे लिए एक वर्चुअल रियलिटी गेम जैसा था। और पता नहीं मम्मी को ऐसा क्यों लगता था कि एक दिन इस गन से टीवी फूट जाएगा। तालियां बजती रहनी चाहिए देवी और सज्जनों, तालियां बजती रहनी चाहिए। यार कितने सही दिन थे वो। स्कूल से आते ही बिना यूनिफॉर्म खोले गेम खेलने लग जाते। सैटरडे संडे तो सबसे बेस्ट दिन होता, पूरा दिन गेम खेलते। बस सुबह पढ़ने की थोड़ी एक्टिंग करनी पड़ती, फिर पूरा दिन गेम के मजे लेते।
क्या दिन थे वो। हाँ भाई, एक था कंसोल पुराना सा, साथ में अडेप्टर काला सा, तीन थे तार, लाल सफ़ेद और पीला, लगाने में झंझट, माथा कर देता ढीला। लगाया कैसेट, उसे खेला दिन रात, मारियो से हुई इन गेम्स की शुरुआत। हाँ यार, फिर इनके बीच में ही नोकिया फोन्स भी आ गए, तो उसी में तब का सबसे फेमस गेम स्नेक से इंट्रोड्यूस हुआ। और ये वाला फ़ोन जिसे हमने 5000 रुपये में ख़रीदा था, उसमें मैंने दूसरा फेमस गेम बाउंस खेला। इस गेम को तो मैं बाउंस ही बोलता था, क्योंकि बाउंस से मुझे तो बस एक ही चीज़ याद आती थी। अबे ठरक के ठरकी, तू 2 मिनट चुप बैठेगा। तो कहाँ था मैं? हाँ, फिर कुछ सालों में gaming का एक अलग फेज आया। हर एक गली में एक ऐसी शॉप होने लगी जहां वीडियो गेम्स हमें सिर्फ 10 रुपए में आधा घंटा खेलने को मिलता। कैफे में सिर्फ वो आधा घंटा खेलना भी हमारे लिए बहुत बड़ा सुकून था। लेकिन उसमें भी घर से कुछ रेस्ट्रिक्शंस रहते थे। पापा 10 रुपए दो ना, मैं गेम खेलूंगा, सिर्फ आधा घंटा पक्का। बेटा तेरे टेस्ट में कितने नंबर आए थे इस बार? <laughs> पापा इस बार तो मेरे 100 में से पूरे 90 मार्क्स आए हैं। तो जो 10 नंबर तूने नहीं लाए ना, वो मैं इस 10 से पूरा करूंगा। अरे नहीं नहीं, खेलने को काफ़ी बार मिलता था। इनफैक्ट वहीं पर ही मैंने गॉड हैंड और गॉड ऑफ वार जैसे लेजेंड गेम्स खेले थे। और भी बहुत सी यादें हैं वहाँ की। तो उसके बाद फिर गेम्स का एक नया दौर आया, कंप्यूटर में गेम्स खेलने का।
भाई साहब, ये तो एक बड़ा भयंकर दौर था।
मैंने अपना पहला कंप्यूटर पापा से जिद करके क्लास 5 में लिया था। और कंप्यूटर आने के बाद जो अंकल घर में पीसी लगाने आए थे, मैंने उनसे बस एक ही सवाल पूछा, अंकल इसमें गेम्स तो है ना? तुमने इतना महंगा कंप्यूटर गेम खेलने के लिए लिया है? फिर उस अंकल ने रोडरेज डेस्कटॉप पे ही डाल दी और मुझे कंप्यूटर पे सिर्फ इतना ही आता था, कंप्यूटर ऑन करो, डेस्कटॉप पे डबल क्लिक और
वाह देखता है क्या रसू आ गया, आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया। वाह देखता है क्या रसू आ गया, आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया।
कंप्यूटर के असली बड़े गेम्स के बारे में तो मुझे मेरे एक फ्रेंड से पता चला था, जो मेरे साथ उस मंदिर वाले स्कूल में ही पढ़ता था। उसको हम लोग बुलाते थे गेलू।
अब ये मत कहना कि ये कैसा नाम है। देखो, उस स्कूल में हम सभी का नाम बहुत ही अजीब अजीब सा रखा गया था। अगर मैंने अपना नाम बताया तो तुम लोग हंस हंस के पागल हो जाओगे, इसलिए मैं नहीं बताऊंगा। अब हम सभी के क्लास में कोई एक फ्रेंड तो ऐसा होता ही है जिसके पास गेम्स का भंडार होता है और उसने बहुत सारी गेम्स कंप्लीट की होती है। मेरे क्लास में वो लड़का गेलू था। उसको देख के मैंने भी गेम्स खेलना शुरू कर दिया और Vice City, San Andreas, Prince of Persia, IGI, Max Payne, Hitman, Need for Speed और भी बहुत सारे गेम्स कंप्लीट किए। वाइस सिटी तो हमेशा मेरा पहला प्यार रहेगा। फिर स्मार्टफोन्स आ गए और उसमें मैं क्लास 10 में क्लैश ऑफ क्लैंस का एडिक्ट हो गया और अभी कुछ टाइम तक तो मैं पबजी एडिक्ट था। लेकिन कंप्यूटर में गेम्स खेलने का कुछ अलग ही मज़ा था।
आजकल तो सब बस पबजी, फोर्टनाइट, बस इस टाइप की बैटल रॉयल गेम्स खेलने में लगे हुए हैं। कोई दूसरा कुछ मिशन वगैरह कंप्लीट करने वाला गेम तो अब जल्दी से कोई ट्राई ही नहीं करता। और अब तो कंप्यूटर पे भी कहाँ, सारे गेम्स तो मोबाइल पे आ गए हैं।
और सच कहूँ तो this is also good, change आना ही चाहिए। और मैं खुद पबजी मोबाइल खेलता हूँ जिसके बारे में मैंने पूरा एक वीडियो बनाया है। लेकिन बस पहले की बात कुछ और ही थी। सब कुछ बहुत जल्दी चेंज हो रहा है। मैं भी अभी का लेट 90s का ही लौंडा हूँ, पर फिर भी इतना चेंज देख लिया। इसलिए मैं तो कहता हूँ आज ही अपने पुराने गेम्स निकालो और एक बार फिर से खेलो। क्या पता फ्यूचर में इन गेम्स को खेलने का मौका कभी मिले या ना मिले। अपनी गेम्स खेलते हुए पिक्चर्स इंस्टाग्राम पे अपलोड करके मुझे टैग जरूर करना @IamAyushMore। और yogi baba के चैनल को भी सब्सक्राइब करो यार। ये बोरिंग से बोरिंग बॉलीवुड मूवीज को भी एनिमेशन और बड़े ही ह्यूमर के साथ एक्सप्लेन कर देते हैं। इनके चैनल पे और भी ज़बरदस्त कंटेंट है, तो ज़रूर से सब्सक्राइब करो
और इनके चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, किस चीज का इंतजार कर रहे हो, मेरी शादी का?
और हमारी इन बाकी वीडियोस को भी देखो।